काके में भाजपा एस्टी मुर्च द्वारा बुधवार को भगवान विर्षा मुंडा का 121 सहाधत दिवस मनाया गया इस दोरान भाजपा ग्रामिन मंत्री हरिनात साहो ने भगवान विर्षा मुंडा की प्रतिमा पर मालियारपन करच रंधान्जले दी इस कारिकरम के दोरान मंडल अध्यक्ष रामलखन मुंडा, एस्टी मोर्चा, अध्यक्ष दिलीप मुंडा, उप मुख्या बेनी महतो, पावन महतो, सुनलेंदर लिंडा, प्रतिव ठाकूर और हान्य दरजनो भाजपा कारिकरता मौजुद रहे वही सहादत दिवस के आउसर पर भाजपा ग्रामिन मंत्री हरिनाथ साहु ने कहा कि विकर्ट स्थिती में भी भगवान बिर्सा मुंडा ने अंग्रेजों के खिलाफ लोहा मनवाने का काम किया था और इसी की चलते हमारा देश आजाद हो सका आज देश ही नहीं पुरे दुनिया में भगवान बिर्सा मुंडा का सहादत दिवस 121 सहाद दिवस के रूप में मनाया जा रहा है और आज हम लोग भारती जनता पार्टी परिवार की ओर से भी स्टी मुर्चा के नेतरीत में कांके मंडल में आज हम लोग सहादत दिवस मना रहे हैं और इनके चित्र पर हम लोग अजपुस पांजली अर्पित किये और इनके बताय हुए मार्क पर चलने का एक प्रेरना जो इन्होंने ऐसा इतिहास रच की गया है हम संभों के लिए एक बहुत बड़ा प्रेरना का स्रोत है एक 25 वर्ष की मात्र आयू में जिस प्रकार इन्होंने देश के बिकट परिस्थिती में भी अंग्रेजों के खिलाप लोहा लेने का काम किया था उससे जन जन में एक करांती का एक राष्टवादी का जो इन्होंने एक भावना भरने का जो काम किया था उन्हीं को आज हम दों याद करते हुए इनका 101 किश्वा पुनिति थी हम सभी भाजपा काके मंडल और खास के अभी दिलिप मुंडा जी हमारे साथ है अभाजपा काके मंडल के इनका नेतरित में हमारे साथ में भाजपा काके मंडल के अध्याच रामलखन मुंडा जी है इस प्रकार सभी भाजपा के काचकारताओं के परिवार के द्वारा हम लोग आज पुनितिति मनाए वही एस्टी मोर्षा की दिलिप मुंडा ने कहा आज लोगों को उनके बताय हुए मार्ग पर चलने की जरूरत है कि हमें उनकी जैसा सोच रखकर पुरे भारत को लेकर चलने की आए सकता है वहीं सहाधत दिवस के आवसर पर किसान मोर्चा के पवन कुमार ने कहा कि युवाओं को भगवान भिर्शा मुंडा को अपना प्रेणा स्रोत मानना चाहिए भगवान भिर्शा मुंडा हम लोग जैसे नोजवानों के लिए हमने प्रेणा का आई हैं जिस तरह उनका सहाधत हुआ हमारे ही राची के ही जेल में उनका सहाधत हुआ था आज भी वो कामेरा वहां पर मौजूद है इवाओं को उसे प्रेणा लेनी चाहिए हुआ जिस इवाओं में मतलब 20-25 साल के उमर में उनका जो सहाधत हुआ वो देश के लिए अपना बलीदान अपना जो भी जान नशावर कर दिये इसी तरह हम लोग जैसे इवाओं को भी उसके बताये हुए मर्क पर चल कर अपने देश के विकास के लिए अपने समाज के विकास के लिए अपने गाउं के विकास के लिए अपने राज के विकास के लिए उन्ही के बताये हुए मर्क पर चल कर हम लोग को भी आगे बढ़ना है और अपने समाज को आगे बढ़ाना है अपने देश को जो आज जन जन के सब के दिल में जिस तरह के उरजयवान जिस तरह के उन्होंने अपना बलिदान जिस तरह से उन्होंने पुरा हींदूस्तान के लिए किये हैं और इतने कम और उम्र में जिस तरह के उन्होंने अपना बलिदान दियें जिस तरह के उसनों पुरा हिंदुस्तान के यह काम की हैं वह बहुत ही स्रहानिय हैं उसको हम लोग दिल से और पहेद दिल से आने वाले भाविश्य में जब तक चांदा सूरज रहेगा तब तक इनका नाम लिया जाएगा दहती आबा बिर्शा भगवान हमेशा से इवाव के लिए ही कार करते रहे हैं और संगठन कैसे बनाया जाया लोगों को संगठित कैसे किया जाया यह हम लोगों को भगवान बिर्शा मुंडा से ही सीखना चाहिए चुकि उस समय किसी भी तरह का कोई साधन नहीं था कुछ भी नहीं था और जंगल में रहके दूर दूर जाके वो संगठित लोगों को करते थे लोगों में जोस भरने का काम करते थे इवाव को कैसे आगे मतलब काम करना है देश हीत के लिए कैसे काम करना है और कैसे मतलब आंदोलान में बढ़ चाड़ के हिसा लेना है इसके मतलब लिए जोस भरने का काम करते थी इवाओ को और निश्चिन तोर से इवाओ का एक बहुत ही मतलब पिरना दायक मतलब बिर्शा भगवान रहे हैं आज इवाओ हमेशा मतलब उनको याद करेगा और याद करता रहेगा करजा में डुबल है किसा जानत रहे हर इनसान बंद रहे हर जबान चूप रहे हर इनसान विसमन पिरा दिखा ले पचास जार कर कर जा एक रुपया में माप करा ले